हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल कम्प्लीट सुलोसन में दोस्तों यहाँ पर न्यूज यह अभी अभी जश्ट दोस्तों न्यूज आई है और यहाँ पर RRB के अधिकारी से बात करने के बाद जो बात सामने निकल के आ रही है यहाँ पर एक नई बात दोस्तों यहाँ पर सामने निकल के आ रही है देख सकते हैं यह जश्ट आदे घंटे पहले का न्यूज है दोस्तों और यहाँ पर डिटेल से थोड़ा सा यहाँ पर समझने की कोसिस करेंगे कि आखिर RRB के अधिकारी ने यहाँ पर क्या बयान दिया है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि गुरूप D के पदो की भरती का रिजल्ट जो है दोस्तों वो फरवरी के मध्य में जारी करेगा और RRB के एक बरीष्ट अधिकारी ने NDTV को बताया यहाँ पर की गुरूप D का रिजल्ट यहाँ पर फरवरी के मध्य में जारी किया जाएगा अभी रिजल्ट जारी करने के लिए कोई तारीक निर्धारित नहीं की गई है और जल्द ही रिजल्ट जारी होने की तारीक से संबंदित एक नोटिफिकेशन सभी RRB बेवसाइट पर जारी कर दिया जाएगा अब यहाँ पर नई बात दो दोस्तों यहाँ पर है कि हाला कि मीडिया में बात ख़बरों के मुताबिक परिछा का रिजल्ट 17 फरवरी को जारी किया जाएगा लेकिन हमने इस पर भी RRB के अधिकारी से बात की और उन्हों ने इस तरह के ख़बरों को नकार दिया दोस्तो और यहाँ पर जो नई बात सामने निकल के आ रही है कि उनका कहना है कि अभी रिजल्ट जारी होने में समय है उमिद्वारों की संख्या जादा है और RRB के अधिकारी ने कहा कि करीब 1 कोरों 89 लाख लोगों ने परिछा के लिए आवेदन किया था जबकि इस परिछा में 1 क 17 लाख कोड़ उमिद्वारों ने भाग लिया था इतनी बड़ी संख्या में उमिद्वारों का रिजल्ट जारी करना एक बड़ा काम है दोस्तों और हम नहीं चाहते कि रिजल्ट में कोई गलती हो लेकिन अगर मध्य फरवरी के हिसाब से देखा जाए तो परिछा का रिज दोस्तों कि उन्होंने इस तरह की खवरों को नकार दिया है दोस्तों यहां पर वो नहीं चाहते हैं कि कोई भी यहां पर कोई भी मिश्टेक रहे रिजल्ट में पूरी तरह से यहां पर एकुरेसी के साथ रिजल्ट को यहां पर पब्लिस किया जाए कोई रिजल्ट में डियान आ रही हैं दोस्तों तो यहीं बात दोस्तों सामने निकल के आई यह अभी अभी जश्ट यहां पर देख सकते हैं this for Ward 12 तो चलिए दोस्तों अभी पैसे इतना है श्रय है विडियो के साथ ताफ दिजाज़त दिजैंग जयह भारट